नमस्कार किसान पालक भाइयों, जैसा कि आज की वीडियो में हम कुछ दूसरा कवर करके आपको बताने जा रहे थे, लेकिन बहुत किसानों का जो है हमारे पास शिकायत आता है कि सर Pangaas machhali में जो है कुछ बचता नहीं है, क्या इसमें रीज़न है। तो आज की इस वीडियो पे हम इसी पे बारे में डिस्कस करेंगे कि कैसे जो है जो बीच के लोग हैं जो लेके जाते हैं, जो हमसे और आपसे लेके जाते हैं, जो किसान भाई लोग होते हैं, और बीच में जो पैसा बढ़ जाता है मार्केट तक चला जाता है, जो कि किसानों के पास नहीं आता, जो बिचवई कर देते हैं। मान के चलिए जो गाड़ी वाले होते हैं वो, या फिर कटर बढ़ा के बेच रहे हैं वो वो ऐसा क्यों है कि जब हम लोग अगर नब्बे रुपये सौ रुपये में बेचते हैं तो जबकि मार्केट में डेढ़ सौ रुपये किलो से नीचे मछली नहीं मिलती है। रीज़न क्या है आखिर बीच का जो इतना मोटा रकम का गैप है वो कौन-कौन खा ले जाते हैं? तो उसी को जो है एक आपको तोड़ बताने की कोशिश करेंगे। अगर आप चाहेंगे तो थोड़ा बहुत इसमें जो है आपको हेल्प मिलेगी, और जो हमारे किसान भाइयों का नुकसान हो जाता है बीच में, वो नुकसान होने से बचेगा। आज की यह वीडियो हम इस टॉपिक पे नहीं बनाना चाह रहे थे, लेकिन बहुत लोगों का क्वेश्चन आ रहा था कि सर आखिर क्यों ऐसा हो रहा है, और कवर करेंगे कई जगह से, स्थान का नाम नहीं लेंगे, कहाँ कहाँ से रेट जो है ये लोग तोड़ते हैं। एक तो कमी है हमारी खुद की कम्युनिटी में, जो जैसे कि जो किसान दस एकड़ बीस एकड़ पचास एकड़ में सिर्फ पंगासियस का पालन कर रहे हैं, आईएमसी जो रोहू कतला वगैरह है इसका तो रेट सही है अपने यहाँ जो भी है, लेकिन जो पंगास का रेट है उसमें जो है इतना फ्लक्चुएट क्यों कर दे रहे हैं लोग, और उसी के बारे में बता रहे हैं। जो हमारे और आपकी कम्युनिटी के लोग हैं, जो किसान भाई लोग ही हैं, वो लोग आपस में भी सोचते हैं कि जो छोटे तालाब वाले हैं, जैसे कोई दस बीस में पालन किया है, कोई बीस बीस में पालन किया है, सोचते हैं उसको दबा दें, रेट गिरा दें तो उसका भी गिर जाएगा, तो अब आपकी बार उसका नुकसान हो जाए तो नेक्स्ट टाइम पे वो नहीं सेल आउट करेगा, मतलब नहीं मछली पालेगा। लेकिन उनको उनको ये भी पता होना चाहिए कि उसके पास बहुत बड़ा बल्क में ऑर्डर नहीं है, उसके पास छोटा सा ही ज़मीन है, जबकि एक छोटी सी चिंगारी बहुत बड़ी आग लगा सकती है। अब देखिए यहाँ पे इस कंडीशन में जो है एक तो किसान का प्रॉब्लम हो गया कि बहुत लोग ऐसा ईर्ष्या बस या फिर पटीदारी में है कि हाँ ये भी पालन कर रहे हैं, हम भी पालन कर रहे हैं, हम तो बिग बॉस हैं पूरा, इसके दस एकड़ बीस एकड़ तक पालन करते हैं, लाओ इसको जो है कैसे भी करके दबा दिया जाए, क्योंकि जैसे ही आपका वो रेट कम करेंगे वैसे ही आप भी बेच दोगे उसी कम रेट पे, और जैसे ही आपका माल निकलेगा वैसे ये रेट हाई कर देंगे। एक तो ये प्रॉब्लम आ रही है फेस करने में, क्योंकि मेरे पास तो सभी जगह का फ़ोन आता है कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, मैं सबका निचोड़ बता रहा हूँ, बाकी ये बात कोई अपने दिल पे ना ले। ये जो वीडियो में वॉइस मैंने दी हुई है। ये ऐसी ऐसी प्रॉब्लम कई किसानों की आ रही है, तो इसलिए मैं यह वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी जो है दूसरी प्रॉब्लम आती है, जो आते हैं भाई लोग लो, लोडिंग करके लेके जाते हैं, तो उनका भी जो है थोड़ा मोटा रकम हो जाता है। वैसे होता है, आप मान के चलो कि अगर एक केजी जैसे वो माल लोड करके जा रहे हैं, मान लीजिए कि आपको सौ रुपया किलो दे रहे हैं, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, सौ रुपया दे रहे हैं आपको किसान को, तो वो जो है एक सौ दस, एक सौ पंद्रह रुपये में बेच रहे हैं। आप पंद्रह का ही रेट रेट ले लीजिए, कहीं कहीं पे बीस रुपये किलो के पीछे लगा करके वो मतलब यहाँ से तो लेके गए किसान के पास से सौ रुपये में और वहाँ बेच रहे हैं एक सौ बीस रुपये में। किसको दे रहे हैं ये? कटिंग जो करते हैं मार्केट में बैठ के वो लोगों के। अब दोनों का फैक्टर एक ही जगह पे आपको वो सही कराएंगे। अभी वीडियो को कोई भी स्किप मत करिएगा। अगर आपको अच्छा पैसा कमाना है, आपको थोड़ी सी कोशिश करने की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि सब लोग अच्छे से रिलैक्स हो जाएंगे। तो एक तो ये हो गया, इतना मोटा मुनाफा, एक तो ये हो गया बीस रुपये तो इनको देना है, और एक तो कैसे भी झेल करके जो है आप बड़े तालाब वाले जो होते हैं उनका जो है आ, ये भी समस्या रहता है कि छोटे वाले को हटा दें, और दूसरा जो है कैसे भी करके आप सेल आउट किए तो मार्केट तक पहुंचते तक एक सौ बीस रुपये में हो गई। अब कटिंग वाला जो है क्या रखेगा, वो भी जो है लगभग चालीस रुपये या पचास रुपये किलो के पीछे वो भी लगाएगा। तो वही माल जो है आपके एरिया में कोई भी सुनने वाला हो, मेरी इस वीडियो को देखने वाला हो, तो आपके मेरे एरिया में जाएंगे तो वहाँ पे एक सौ साठ रुपये, एक सौ सत्तर रुपये प्रति केजी के हिसाब से अभी मछली मिल रही होगी अभी, जबकि अभी का रेट बानवे रुपये से लेके सौ रुपये प्रति केजी के हिसाब से किसान भाइयों के यहाँ से गाड़ी लोड होके जा रही है, ठीक है। अब देखिए, अब इसमें जो लोडिंग हो रही है उनका, और जो आपको तंग करते हैं कि बड़े तालाब वाले हैं हम ऐसा कर देंगे, तो अगर कम्युनिटी आप लोग बना लीजिए, आप डायरेक्ट में कोई एक बंदा पकड़िए, जब आपको माल निकालना है, आप समझ ही रहे हैं कि सौ रुपये आपको देना ही देना है, तो कोई अगर आप कर सकते हैं तो आप ही करिए, नहीं कर सकते हैं तो कोई आदमी के थ्रू जो है आप करवाइए। वो क्या करना है, आप डायरेक्ट, क्योंकि आप छोटा तालाब है आपकी, आ, मतलब आप दस हज़ार बच्चा मान लीजिए पाले हुए हैं, तो दस हज़ार बच्चा खपत दो बाज़ार पकड़ लीजिए, उसमें खपत करने के लिए क्षमता आपकी अच्छी खासी रहेगी। आप लगभग उसमें दस दिनों तक हार्वेस्ट करके उसी बाज़ार में जाइए और जो उन कटर वालों को दे रहे थे एक सौ बीस रुपये में, आप वहीं सेल करिए एक सौ बीस रुपये के हिसाब से। देखिए ये भी सही हो जाएंगे और जो कटर वाले लेके जाते जो जाते हैं वो भी सही हो जाएंगे, जो बेच रहे हैं इतना मोटा मुनाफा लेके। दूसरा जो गाड़ी से लोडिंग करते हैं उनको भी हम कह रहे हैं, देखिए हम कहने का मतलब ये है कि जब अगर किसान बाज़ार में पहुंचने लगा ना तो फिर कोई समस्या रह ही नहीं जाएगी, सब मिला के ये बात है। अगर किसान जाएगा उसका माल रहेगा, हाँ इतने में देंगे, आपको लेना है तो ले लीजिए, नहीं लेना है तो मत लीजिए। या फिर आप एक काम ये कर सकते हैं, बहुत लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये चीज़ छोटे किसानों को जो है बढ़ावा करने के लिए हम ऑप्शन बता रहे हैं। देखिए इसका रेट इंक्रीज़ होना चाहिए मछली का, सभी चीज़ों का रेट इंक्रीज़ हो रहा है, नहीं तो आप देख लीजिए शुगर पालन जो होता है, पिग फार्म जो होता है, उसका रेट जो है दो सौ दस रुपये के जी हुआ है। पिछले साल इसके जस्ट पिछले साल आप तेईस का देख लीजिए रेट, उसमें जो है उनको जो है मिलता था डेढ़ सौ रुपया के जी। आज का जो रेट है वो दो सौ दस रुपये के जी है, क्योंकि सभी फार्मर हमसे जुड़े हैं, हमको सब कुछ बताते रहते हैं। और उसका दाने का कीमत पैंतीस रुपया छत्तीस रुपया के जी आता है, अड़तीस रुपये तक। और जबकि मछली का चारे का दाना बयालीस रुपये से लेकर चौवालीस रुपये का आता है। तो इतना हाइट, इतना अंतर जो है यहीं से हो रहा है। और उसमें जो है पिगरी फार्म वाले डायरेक्ट जो है लेके जाते हैं, भेज देते हैं, इकट्ठा गाड़ी लोड होती है, उसमें दिक्कत नहीं होती है। अब इसमें जाल चलवा के उनको पक, मछली पकड़ करके आपको पूरा लोडिंग करना है, उनको जाल वाले के अपने पास से देना है और इनको सबसे सस्ता मछली भी चाहिए। तो ऐसा करिए, जितने भी छोटे किसान भाई लोग हैं सब लोग मार्केट में अपना जाइए। अगर नहीं जा पा रहे हैं, जैसे बहुत लोगों को कटिंग वटिंग नहीं आता है, आप आदमी भी नहीं कर सकते हैं, तो आप लेके जाइए, थोड़ी सी मछली लेके जाइए, वहाँ पे स्थान बना लीजिए एक छोटा सा, और वहाँ पानी डाल करके जो भी है, जैसे ये लोग ज़िंदा रखते हैं वैसे आप भी लेके जाइए और उनको खड़े ही दीजिए कि हाँ भैया आप लेके जाइए, आपको एक सौ पंद्रह रुपया के जी लेके जाइए, लेकिन आप ही ये सब कट उट करिएगा। तो आप ऐसे भी इन सबको जो है थोड़ा सा अपना मनी कमाने के लिए इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर ऐसे लोग जो एक एक लोग भी जितने किसान हैं उनकी मार्केटों में अगर दस किसान हैं, अगर कोई एक किसान उस मार्केट में गया तो रेट बढ़ना तय है, ये लोग आप लोग जान लीजिए। ऐस और कम्युनिटी भी नहीं बनेगी। इस टॉपिक पे हम नेक्स्ट वीडियो आपको लेके आएंगे और जो कि हम बताएंगे क्या क्या इस वीडियो देखने के बाद हमारे पास फ़ोन आया हुआ है। हमने इसको स्टार्ट भी कर दिया है और रिसेंटली जो है आपके कानपुर में ऐसे सेल आउट हो रहा है, आपके गोंडा में जो है सेल आउट हम करवा रहे हैं। छोटे किसान थे वो, उनकी यही समस्या थी कि बड़े किसान वाले उनको दबा रहे थे या फिर लेके जाने वाले जो है उनसे बीस रुपया लेके जा रहे थे। तो उन्होंने खुद जो है इस समय एक सौ बीस रुपया के जी मार्केट में सेल आउट करना स्टार्ट कर दिया है। एक जो है उनको समस्या आ रही थी कटिंग में, तो हम बोले खड़े ही बेचिए, मतलब खड़े ही दे रहे हैं और सब लोग जो रिटेल है वो एकदम खड़े भी लेके जाने के लिए तैयार है, वो लेके जा रहा है। तो इसके बारे में और नेक्स्ट पार्ट जो है बहुत जल्द आने वाला है, क्योंकि बहुत लोगों की समस्या हम तीन साल से सुनते सुनते पूरी एनालिसिस किए हुए हैं और नेक्स्ट पार्ट में इसका पूरा हम रिजल्ट भी बताने वाले हैं। तो जो भाई लोग नए आए हो चैनल पे, प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मैं जानता हूँ इस वीडियो में जो हेटर होंगे, जो जिनको बुरा लगा होगा, वो हमें गंदा कमेंट करेंगे, लेकिन बर्दाश्त है किसान भाइयों के लिए। चलिए मिलते हैं।